हेलो दोस्तो टेलीकॉम गुरू यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है मैं संजीव वार्ष ने आज आज आपको जैट के टेको की जो बायोमेट्रिक एक्सिस कंट्रोल मशीन है उसके बारे में आपको बताता हूँ इसमें बेसिकली RFID का ओप्शन अवलेबल होता है इसमें fingerprint का ओप्शन अवलेबल होता है और इसमें password का ओप्शन अवलेबल होता है तो आप किसी भी तरीके से आप किसी भी log को आप open इसके थुरू कर सकते हैं और इसमें different means आप EM log भी लगा सकते हैं electric lock भी लगा सकते हैं और इसमें आप जो है dropwood lock भी लगा सकते हैं तो let's start the video इसमें सबसे पहला हमारा इसमें जो password होता है that is star hash star hash 1 2 3 4 hash तो सबसे पहले इसमें हमें admin password बनाना होता है admin password जैसी आप main password एंटर करेंगे उसके बाद आपको finger आपको दिखाना है admin के लिए three times जैसे ही लंबी बीप आ जाती है तो that means कि आपका admin register हो गया है और उसके बाद आप hash press करके बाहर आ जाएंगे और hash press करके बाहर आने का मतलब है कि अब आप कोई भी इसमें program कर सकते हैं अब suppose हमारे कोई user register करना है user मतलब अपनी finger register करनी है तो उसके लिए admin password आपको डालना पड़ेगा अब इसमें देखिए अब हमारा password पहले star hash 1234 था star hash अब आपको जो है finger आपको दिखाने पड़ेगी जो admin finger है यह लंबी भी पा गई that means कि आप program mode में enter कर गए हैं अब हमारे को hash प्रेस करके location number suppose हमें 1000 location में डालना है हमने 1000 location enter किया और then hash तो अब हमने अब इसमें हम अपनी finger लगाएंगे जो भी हमारी user finger है यह हमने user finger लगाया यह long beep आ गई that means कि आपकी finger store हो गई और हम star करके exit करके बाहर आ जाएंगे star से हम exit कर सकते हैं अब हम अपनी finger को check करते हैं user finger को यह देखिए इसमें light यहाँ पर green हो गई that means आपके lock up का open हो गया relay की आवाज आपकी आ गई तो इस तरीके से हमने इसमें जो finger store किया है अब हम store करते हैं इसके अंदर password store करते हैं आप password store करने के लिए इसके अंदर process वही आपको same program mode में जाना है star hash और उसके बाद आपको जो है जो आपका admin finger है वो आपको दिखाना है यह हमने admin finger दिखाया अब हम program mode में enter कर गए है और उसके बाद हमें जैसे आपको 3 press करना है और उसके बाद first password तो first password है तो first करना है अगर second है तो second करना है suppose मैं second press करता हूँ मैंने second press किया 32 अब इसके बाद password तो जो भी password आपको डालना है suppose 2525 हमने example लिया और hash अब हमारे को repeat करना है 2525 हैश अब यह store हो गया और इस्टार से हम exit कर जाएंगे अब हम इसको check करके देखते हैं 2525 देन हैश देखिए यह relay की आवाज आई और आपका जो है lock open हो गया अब तीसरे case में हम देखते हैं कि इसमें हम RFID card कैसे register करेंगे तो RFID card register करने के लिए same process है आप program mode में enter करेंगे star hash अब उसके बाद आप admin finger दिखाएंगे यह हमने admin finger दिखाया और इसके बाद हमारे को एक user id suppose user id हमने डाला one hash press करने के बाद पहले हम एक बार बहर आजाते हैं दोबारा हम जाते हैं star hash और फिर हमने admin finger यह access हो गया अब उसके बाद hash और फिर हम location number जैसे हमने 1003 suppose डाला और उसके बाद हम इसमें 1003 करेंगे हैश करेंगे अब हम कोई भी RFID card जो जिसको हमें sign करना है यह देखे long beep आ गई that means की card आपका register हो गया और उसके बाद हम star press करके exit कर जाएंगे और उसके बाद हम जब card को show करेंगे यह देखे relay click हो गया और आपका lock open हो गया तो इस तरीके से हम finger भी register कर सकते हैं card भी register कर सकते हैं और password से भी कर सकते हैं तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को like जरूर कीजेगा and चैनल को subscribe कीजेगा and press the bell icon thank you